नमस्कार दोस्तों, मुझे आदत सी हो गई है केकेआर को जीत दिलाने के बाद घमंड में आए रिंकू सिंह बड़े बड़े खिलाड़ियों पर तंज कसते हुए कह दी ऐसी बातें जिसे सुन आप भी हो जाएंगे हैरान। तो क्या कुछ कहा है रिंकू सिंह ने जीत दिलाने के बाद, बताएंगे इस वीडियो में। उससे पहले आपकी इस आईपीएल में फेवरेट टीम कौन सी है, अपनी राय कमेंट में जरूर दे। आईपीएल 2023 में सोमवार को कोलकाता नाइट राइडर और पंजाब किंग्स के बीच ईडन गार्डन पर बेहद ही रोमांचक मुकाबला खेला गया, जिसमें केकेआर ने मैच के बीसवें ओवर की आखिरी गेंद पर पांच विकेट से जीत हासिल की है। केकेआर को प्लेऑफ में जाने की उम्मीदों को जिंदा रखना था तो इस मुकाबले में जीत हासिल करनी थी और टीम ने पंजाब को हराकर अपनी उम्मीदों को जिंदा रखा है। वही मैच के अंतिम गेंद पर चौका जड़कर एक बार फिर केकेआर के लिए हीरो बने रिंकू सिंह ने मैच जीतने के बाद बड़े खुलासे किए, जबकि केकेआर कप्तान नीतीश राणा ने भी इस खिलाड़ी की जमकर तारीफ की है। केकेआर को अंतिम गेंद पर चौका जड़कर टीम को जीत दिलाने वाले युवा बल्लेबाज रिंकू सिंह ने पंजाब के खिलाफ भी शानदार बल्लेबाजी की और टीम के लिए विजयी रन लगाए। रिंकू सिंह ने मैच जिताने के बाद पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन पर बात करते हुए कहा, मैंने आखिरी गेंद के बारे में नहीं सोचा, यहां तक कि जब मैंने वो पांच छक्के मारे तब भी मैंने ज्यादा नहीं सोचा था। मैं गेंद को खेलता रहा, मुझे खुद पर विश्वास था कि मैं खेल खत्म कर सकता हूं। मुझे इसकी आदत हो गई है, कभी मैं पांच पर बल्लेबाजी करता हूं, कभी छह सात पर। मैं इस तरह से अभ्यास करता हूं। मुझे जश्न मनाने का कोई खास तरीका भी नहीं आता है। आईपीएल 2022 में अपनी बल्लेबाजी से प्रभावित करने वाले रिंकू सिंह को इस सीजन में पहले मैच से मौका दिया गया है। उन्होंने अपनी काबिलियत को साबित भी किया है और इस सीजन केकेआर के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज बनकर उभरे हैं। रिंकू सिंह ने आईपीएल में अंतिम ओवर में पांच छक्के लगाकर अपनी टीम को जीत दिलाया था, जिसके बाद से उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। वही बात करें रिंकू सिंह के इस सीजन की तो उन्होंने अब तक ग्यारह मैचों में तीन सौ सैंतीस रन बनाए हैं, जबकि रिंकू का औसत छप्पन का रहा है। वहीं रिंकू सिंह ने पूरे आईपीएल में डेढ़ सौ प्लस की स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की है। रिंकू ने अब तक इस सीजन ग्यारह पारियों में इक्कीस छक्के भी लगा चुके हैं। वैसे आपको क्या लगता है रिंकू सिंह को टीम इंडिया मौका मिलना चाहिए या नहीं?